एकातषी तो आज से हम अपने घड़के बाहर दिया जलाएंगे तो ये सब आज के व्लग में क्वाइब करेंगे और आज रेशपी प्रेश्पी पलक पनीटी रेसिपी तो इसके लिए मैं ने फ़्रीट के लिया है और पनीटां है तो इसके बिए लिए भी जा रही हूँ तो मिलती हूं फिर पनीर खड़ के आने के बाद और एक तेके व्लब में क्या क्या होता है तो मैं पनीर तो लेके आ गाई हूं लेकिन मैंने रेखा कि पोधे कुछ ज्यादा ही मुर्जा गया है पताने किस वज़ा से तो मैं इसकी मित्ती उपर नेचे कर देती हूं और पाण करते हूं दिन में जिटने वी सफाई करो सुवह सुवह साम तक होते हुए पर एक दम फिर से मतलब करना जरूरी है इतना घंडा हो जाता है और यहां पर मैंने पोछा लगा रहे हैं मैं इसको फोल लेती लेकिन पानी जल्ली सुखेगा नहीं इससे मैं पोछा ही लगा दी ताकि जल्दी से सुख जाए और इसके बात में जल्दी-जली साम भी हो जाती है फ़्स फटन का टाइम है तो जिल्दी साम JIM leo जाती है और इसके बात में थोड़ा सा रंगोल ही करोंगी और देखिए में कुछ यहां पर नेल्स लगा रही हूँ ताकि मैं आपर तोरण लगा पाऊंगे वह मिसों से मंगाया है तो यह है वह तोरण देखिये क्या सा लग रहा है कि यहां पर लगाने से मुझे लगाया थोड़ा सा मतलब बढ़ा हो गया है इसको बीच में से और एक नियल्स लगाना पड़ेगा यह देखो मैंने इस तरह से लगाया है। अच्छा लग रहा है कि हुआ है थोड़ा से कमेंट करके बताएं इसके बार में थोड़ा से रंगबले करके दिया लगाऊंगी और यह देखो मिस्थी हमारे घर आई हैं खेल रही है हमारे यह क्रिष्णा की और मिस्थी की दोस्ति बड़ी अच्छी हो गई है और कोई खेले ना खेले मिश्टी और क्रिस्टना वह तो अच्छे से खेलते हैं कि अज़े तो यहां पर मैं चुटे-चुटे स्वास्टिक बना रही हूं इसी के पर मैं डीप चुदिया जलाऊंगी इसी के पर रखोंगी और जियादा अभी रंगोली करने का कोई टाइम नहीं है मेरे पास क्योंकि अभी बच चुके है और उसके बद मुझे खाना भी बनाना है घर भी सजाना है थोड़ा बहुत काम बाकी है तो इसी वजह से और सिर्फ अभी स्वास्टिक और कुछ नहीं तो गाईस आपको एक र स्क्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए उसमें आपका एक रुप्या वी खर्च नहीं होने वाला है तो प्लेस कर दीजिए टाकि मेरे चैनल की ग्रोट फोड़ी बढ़ पाया और देखिए मैं अभी स्वास्टिक कैसे बना रही हूँ हूँ तो यह देखिए मैंने तु और दीजिए पहले से पाने में भीगो दिया था अभी इसको पोच के इसके अंदर दीजिए अब चलिए मैं अब थुरा सथा द्राइंग रूम से जाती हूं तो मैंने कुछ दिवान से इसमें इसके लिए यह खटके पर लगाने के लिए लेकिन इक लर्ड तो अच्छा है लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा देखती हूं लगाने के बाद कैसा लगता है तो देखिए फाइनल लूप नीचे में करपेट है उपर में प्रेट सीट यह देखिए तो अच्छा तो दिख रहा है और इतना मैंने किया उसके बाद मेरे हस्बन एक बल भी लगे यहां लगाती है तो और भी अच्छा लिख रहा है और लाइटनिंग लगा करेंगे कल तो आज के लिए बस इतना ही और कलर तो अच्छा लग रहा है लेकिन फड़ा मुझे कपड़ अच्छा नहीं लगा और कापेट भी बहुत अच्छा लग रहा है मुझे तो आपको कैसा लग ताकि यह अच्छे से बॉइल हो जाए तो पालक बॉइल हो गई है अब इमें इसका पाणी निकाल के इसको थंदा करके बॉइल कर लोंगी यहां मैंने पालक बॉइल कर दी है और यह रेखो मसला पिना प्याद ले सुनका है मगज का जो सीट्स होता है तर्बुज का मंजी औ अद्रक तमाटर मिर्च और थोड़ा से जीरा और ग्राइणिंग कर दिया है यह रेको पालक को मैंने जैसे बॉइल कर लिया था पांच निर के लिए तो इसका कलर वैसा ही है मिल्कुल चेंज नहीं हुआ है कितना ग्रीन है और इसके बाद मैंने यहां पर जो पनीर है इसक अद्रक विए तो चलिए अभी बनाते हैं तो एक पैन में थोड़ा सा तेल थोड़ा सा तेज पता एक या दो तेज पता और इसके बाद मैं थोड़ी सी मिर्च पाउदर एट करूंगी तेल में लकीस का कदर अच्छे से इसमे आ जाए और हल्डी थोड़ा सा क्योंकि इसम अर इसके बाद जो ग्राइनिंग क्या हुआ मसाला मैंने रिटी किया था उसी को आड कर दिया तो इसको अच्छे से मिला के इसमसाले को होने देंगे थोड़ दे के लिए तकन लगा के स्लोफेम पे इसमे थोड़ा सा जिर्ण पाउडर और थोड़ा सा सबजी मसाला जिसमें प्यार लसुन नहीं है इसको मैंने एड़ किया है अभी तो अभी थोड़ी दिल के लिए उसको slow flame पे होने देंगे तक कि मसाला अच्छे से हो जाए तो देखिए ये मसाला हो रहा है अभी भी इसमें थोड़ा sun mark नहीं जाला था तो मैं थोड़ा नमक एड़ कर देती हूँ तेस्ट के नुसर नमद और साइद में दिखिए ये मेरा lemon rice रेड़ी हो गया है तो lemon rice के रेसीपी में आद नहीं दिखाऊंगी क्योंकि थोड़ा सा time कम है और ये मसाला आवे भी हो रहा है और थोड़ा सा होगा अब यह हो गया है देखो टेल भी अलग हो गया है तो इसके अंदर में अभी जो ग्राइन लिंग करके पालक रखी थी उसको मैं आइट कर दूगी इसे अच्छी से मिला देंगे और इसके बाद पंडिर भी एड़ कर दूगी और अगर आप चाहेए तो उपर से थोड़ा सा बटर गी एड़ कर सकते हैं एस कुछ भी एड़ नहीं किया बस ब्लेन ही है और यह है मेरा पलक पनिर जड़ी है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सस्क्राइब भी कीजिए और मिलती हो फिर एक नए व्लोग में कल टप्टक के लिए बाई टेक और गुड नाइट